नमस्कार दोस्तों स्वागत कर आपका हमारी चैनल पर इस वक्त हम मौझूद है चंदा स्रवेटे जी से जो आदिवासी कॉंग्रेस महिला विभाग की प्रमुक हैं आईन से जानते हैं जिस्तकार की जो योजना भाजपा चला रही है कॉंग्रेस का क्या कहना है लाडली बहना योजना योजना नमस्कार मैं जानना चाहता हूँ जैसे लाडली बहना योजना जो चल रही है भारती अंता पार्टी की सरकार की क्या महिलाओं को उचित लाप मिल पारा है या फिर सब यह जुना लेके आए 18 साल तक तो बेहनों की याद नहीं आई उसके बाद चुनाओ जब नजदिक आते हैं तो उनको बेहनों की याद आती है बेहनों को सिलेंडर बोलते कि साड़े चार सो में देंगे और भी योजना हैं जैसे उजवला योजना इसके पहले आई थी उजवला योजना तो दे दी उन्होंने उसके बाद बेहनों ने सिलेंडर भी नहीं खरीद पाई इतना महंगा कर दिया इस टाइप की तो योजना हैं बेहनों को धोके में नहीं रहना है और मेरा ये कहना है कि जो कमलनाग जी की सरकार जो आईगी पास्तों क सिलेंडर हर गर को देना है तो वो अपना वचन पूरा करेंगे मैंने कल ही इसके विसे में पढ़ा था कि सारे चार सो जो सिलेंडर होने जा रहा है तो जो पतियों के नाम पर हैं सिलेंडर वो पतियों के नाम पर ट्रांसफर करने में चारह जार रुपए जमा करना है उन्ह को समझ जाना चाहिए कि सिर्firाज सरकार या मामा जी की सरकार जो बच्चों के भविस्ट को खत्रे में डाल रहे हैं आई दिन घोटाला हो रहे हैं पतवारी घोटाला हो अगर क्या उनकी सरकार बन ही रही है हम बहने तो यहीं चाहती है कि हम सभी का सभी बहनों का ऐसा मत है कि कमलनाजी की सरकार आनी चाहिए और आने के बाद 15 सो रुपए जो नारी सम्वान योजना के तहत सभी बहनों को दिया जाएगा और 500 हर घर में सिलेंडर चाहे मतलब पु किस पकार से कमलनाजी की सरकार अगर आती है तो वो क्या योजनाय बनाती है कैमरामेन अंकित के साथ अनुखिलाल दिवेदी अने टीवी लाइब बोपाल से